तो खुद की खोज में निकल मुझे मालू नहीं तुम्हारी माने तुम्हें क्या सिखाया मैं ने दरता कहते हैं कि दुनिया में एक शकल के साथ लोग होते हैं कभी न कभी आपने भी इस बात को experience किया होगा कि आप किसी की तरह दिखते हैं या फिर आप की तरह कोई दिखता है दोस्तों आप सबने मुझे अक्षे कुमार के अंदाज में बहुत पसंद किया बहुत प्यार दिया लेकिन आज इस वीडियो के जरिये में आपको कुछ और ऐसे आर्टिस्ट से कुछ और ऐसे चेहरों से मिलवाऊंगा जो हमारे फिल्मी जगत के किसी सूपर स्टार से मिलते हैं वैसे कहते हैं कि किसी का डुपलिकेट नहीं बनना चाहिए लेकिन ये शब्द बहुत गलत है डुपलिकेट इसका सही शब्द है हिंदी में हम शकल इंग्लिश में कहते हैं इसको लुक अलाइक और किसी बड़े इंसान का हमशकल होना कोई बुरी बात नहीं है और वैसे ही किसी के हाथ में भी नहीं है अगर किसी का चहरा किसी और से मिल रहा है तो ये तो उपर वाले की देन है और कोई इंसान अगर किसी के चहरा उससे मिलता है और वो मेहनत करके अगर आगे बढ़ रहा है तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है आज इस वीडियो में कुछ चुनिंदा ऐसे लोगों से मैं आपको मिलवाऊंगा जो मुझे लगता है कि हमारे सूपर स्टार्स जो हैं इंडस्ट्री के उनसे काफी भी ये मेल खाते हैं काफी उनकी परसनालिटी उनसे मिलती है एक-एक करके मैं आपको दिखाऊंगा और आप कॉमेंट में हमें बताना कि आपका फेवरेट कौन है तो चलिए शूरू करते हैं चलिए मिलते हैं सल्मान खान के लुक लाइक बर्वेज काजी से जिनके टिक टॉक पे 1.7 मिलियन फॉलोवर्स है आते जाते जो मिलता है तुम सक लगता है स्टेश के नाम पे मेरे बाओजी ने मेरा नाम भारत रखा अब इतने बड़े नाम के आगे जाती धर्म सरनिम लगा के आई अब मिलते हैं हमारे इंडियन कैप्टन विराट कोली के हम शकल गौरव अरोडा से जिनके टिक टॉक पे 9.9 मिलियन फॉलोवर है और जब आप ये वीडियो देख रहोंगे शायद 10 मिलियन भी हो जाएंगे दोस्तों मिलवाते हैं आपको 1-2-4-4-2-1 अनिल कपूर जी के लुक लाइक आरिफ खान जी से मुझे मालम नहीं तुम्हारी माने तुम्हें क्या सिखाया लेकिन मेरी माने मुझे ये सिखाया कि हालात को अपना गुलाम बनाओ गुलाम बनोगे तो कुट्ता समझ कर लात मारेगी दुनिया दोस्तो ये है शनया सचदेवा जो कि बिलकुल करीना कपूर जैसे एक्टिंग करती है एक्सप्रिशन्स भी बिलकुल वैसे देती है इनके टिक टॉक पे करीबन 962K है चोटे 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 चब मैं वात कर रही ही ना मादा और वैसे भी एक जमाने में देलावट इचादना लक्षमान बिच्डो को मिल्वाना इस नोबल डीड यार और लकी यू अंखों को मीचे मीचे मैं तेरे पीचे पीचे तुम कुझ आती हैं इसे क्यूट होते हो पर तुमनों का खाना इतक हदला क्यों होता है ठोकला फाफ़डा अन्वा ओ ये बिश्णू सिंग है ये आमिर खान की तरह दिखते हैं और जो जवानी के आमिर खान थे 90's के आमिर खान बिलकुल वैसे दिखते हैं कि क्टॉक पे करीबन इनके धायलाग फॉलोवर्स हैं आसूमियत है कितनी सादगी ऐसा लगता है जैसे आसमान से कोई परी उतर आही है हां कुछ कहा तुमने कहते हैं प्यार में नीद उड़ जाती है हां कोई हमसे भी महपत करें कवक्त नीद बहुत आती है याँ आई ये मिलते हैं अमायरा से जो बिलकुल PC की तरह दिखती हैं प्रियंका चोपड़ा की तरह ये ये एक्स्परिशिंस भी देती हैं लगबग 373 के फॉलोवर्स हैं काशी ने तो अपना पती शेहर कर लिया तो बैक कितनी बड़ी बात है कि अफ लुझ ने ऐस भी दूख बेसा विड़ी दिचेझानर मेक के लिए इस वागण कर दो को शिरी दोनने हम अड़ी था jadi और यो में लिए होल्यूरी एक्षिक में और रह कि शेशिकांत पेडवाल और अमिताब बच्चन जी जिनके करीबन नौ लाख तेरह हजार फॉलोवर्स हैं तो खुद की खूज में निकल सब लोग अपने अपने हिसाब से सोच रहे हैं लेकिन मैं यह सोच रहा हूं कि यह जो वक्त है यह कि इत्यास करने का है अन्ना यानि की सुनिल शेटी जी के हमशकल शरीफ हिरेमानी लगबग सवा चार लाख फॉलोवर्स हैं इनके पलवीर चन्जी जो की मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदूलकर के लुक लाइक हैं लोग कभी कभी तो उनको सचिन तेंदूलकर ही समझ लेते हैं इनके करीब अन्ना एक लाख फॉलोवर्स हैं दोस्तों आखिर में जाते जाते मैंने अपना वीडियो डालने की गुस्ताखी भी की है आपके त्यार से 2.2 मिलियन फॉलोवर्स हैं और अगर आपको अच्छा लगे तो कॉमें बताइए मुझे क्या पागल किसी कुत्ते ने काटा हुआ है जो मैं उसको कॉँ गिटार मैं नहीं बजा रहा था हमारे पंडेत समीर मलोत्रा बजा रहे थे जोस्तों कैसा लगा ये वीडियो और कैसे लगे हमारे लुक लाइक स्टार्स अगर आपको लगता है कि कोई स्टार रह गया तो आप कॉमेंट में उनका नाम बताइए हम अगले वीडियो में उनको अड़ करेंगे और आपके फेवरेट कौन है वो भी हमें बताइए थैंक्स वर वाचिंग लेटिस्ट कॉमेडी और मिमिक्री के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो शेर जरूर कीजे थैंक्यू